मन में खिन्दता रहेगी आपको पत्नी से विवाद हो चकता है पत्नी के सुक में बाधा आ सकती है बाहन सुक में कुछ कमी आ सकती है मित्नों से कुछ विरोध हो चकता है और इस प्रकार से आपका जो सुक्र वो ठीक नहीं है और एकाद से सर्वदावम मंगल देव आपकी रासी से ग्यारमे भाव में है जो की ग्यारमे भाव में मंगल जो चल रहे हैं मीन रासी पर हैं बक्री चल रहे हैं इसलिए ग्यारमे यानि दाव के इस्थान पर हैं बक्री मंगल अधिक दावकारी सिद्ध होगा और ग्यारमा सर्वदाभं एक आद से narवदामन जब प्रकास में नाग होगा भूमी सम्मधी काड़ियों में भी सफ़त paint लेगे नया आयाम जोड़ेंगे जमीन खरिदने का योग बनेगा प्राट खरिदने का योग बनेगा और उसमें सफलता प्रदान करेगा, भाईयों से थोड़ा सा विवाद होगा, भाईयों के विवाद से थोड़ा सा अवधान धेना है, इस प्रकार से मंगर देओ है, वो भाई का कारक होता है, रक्त विकार से संबन्दित कुछ परिशानी हो चकती है, तो इस प्रकार से और सुक्र के बाद राहू आओ, राहू भी आपके रासी पर चल रहे हैं, तो अज्यात भय आपको बना रहता है, कोई डर रहता है, कोई सत्तु बादा आपको अंतर मन में होती है, कभी संका ये होती है कि मुझे प्रेत बादा हो गई, कोई ये बादा किसी किसी ने कुछ कर दिया, किसी ने कुछ कर दिया, ऐसा मन में संका हैं, बनी रहती हैं, यद्द भी होता कुछ नहीं हैं, लेकिन मन ससंकित रहता है, इस प्रकार से राहुदेव आपके, वो सब्तम आपके राहुदेव दगन पही आपकी रासी पर ही चल रहे हैं, और सब्तम भ प्रिवार में इस प्रकार से राहुदेव कर रहे हैं। और सनी देव आपकी रासी ब्रसब से इस सनी देव हैं वो नौ में भाव में चल रहे हैं। नौ में भाग गवरत दिश्चा है यानि नवम भाव में जब सनी चल रहे हैं तो क्या करते हैं। नवम भाव में सनी भाग का इस्थान होता होना उहां पर पूर्टी कर रहे हैं, भाग की पिस्थिती को अच्छी मुझबूत बना रहे हैं, धार में तक तो ग्यान की और अग्रसर कर रहे हैं, जो बड़े भाई बैनों से बाधा आ रही है, उनका बनवुटा हो रहा है, या यही सनी देव आपके जो पंचम इस्थान पर दिठी डा रहे हैं, संतान वाधा आ सकती, संतान को कष्ट हो सकता है, और पढ़ाई दिखाई में मन नहीं लगेगा, इस प्रकार से सनी देव भी अच्छा प्रभाव नहीं डाल रहे हैं, साथ साथ मैं सनी देव के बाद मैं रहु सूरी देव आपकी रासी से अभी जो चल रहे थे, सत्तम चल रहे थे और अब जो है सो छट में चल रहे हैं, सूरी जो है सो छट में सूरी का करते हैं, रोग सांत करते हैं, विरोधों को सांत करते हैं, लेकिन गौवर्नमेंट से डड़ाई करते हैं, साथ की व्यक्ती कि जो है उनसे सावधान रहना उनसे कुछ मन मुटाव नहीं करना चाहिए, गवर्लमेंट से सम्बंदित कुछ नुक्सान हो सकता है, इस प्रकार से सूरी देव अच्छा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये अभी बक्री अभी जो है तो नीच रासी के चंद रहे हैं, शुक्र दे लेकर अधिक सुभ इसलिए होते हैं, सुख्र देव के चूंकि सुख्र जब बक्री होता है, आति सुभ ग्रह जब बक्री होते हैं, और जब मालगी हैं, तो आति सुभ फद दायक ये सिद्ध होंगे, यानि संतानी स्थान के लिए बहुत उत्तम भग देने बारे होंगे, और देखिए मैंने आपको बताया, एक ग्रह उस इस्थान को बिगाड रहा है, दूसरा ग्रह उस इस इस्थान को सुधार रहा है, दोनों की भासा एक सरीएगी, तो सुधरना और बिगड़ना दोनों की सिद्धी क्या रहेगी, कि कुछ परेशानी हो जाएगी और ठीप हो रहें, इस परिशिती में सामंजर कैसे बेठें, आपको थोड़ा सतंका होना चाहिए, तो मैं आपका निवाल कर देता हूँ, जब कोई ग्रह राजयोग का रहा है, बहुत अच्छा करने जा रहा है, लेकिन साथ साथ में दूसरा ग्रह इस इस इस्थान को बिगाड रहा है तो बिगड़ने का काम भी होगा और सुधने का भी काम करेगा, बिगड़ने का काम क्या होगा, सुधने का काम जैसे आपको जॉब डगा दिया, तो यह सुधने का काम हो गया, लेकिन आपका इस्थाना अंतरन कर दिया, दंते बाड़ा में नक्सरी छेत्र में यह पुसरा ग्रह जब बढ़न करता हूं उसको बहुत अच्छा बतलाता हूं तो ऐसे इस्थिति में आपको दोनों ही समझना चाहिए अच्छा भी होना है बुरा भी होना है यह संका का मैं आपको निवार्ण किये देता हूं तो इस समय सुक्रदेव जो है आपके लाविस्तान पर दिश्टी डाल रहे है वो भी अच्छा है और बंजब विद्या गुद्धी में इस्थि डाल रहे हैं पढ़ाई लिखाई इस्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा भग देने बाले सिद्ध होंगे इस प्रकार से सुक्रदेव और बुद्ध देव जो है वो आपकी वी आची से भोभी च्छट में चल रहे हैं रोग सत्रु आईए लोग आईए उट सब का आवाहन करता रहता है इसलिए थोड़ा सा बुद्ध ओर तो ब्यापार में भी से इथानी करते हैं, πयापार बिरोध करना है भी जरों में पर्ष्वर ब्रोध होगा इस प्रकार की संभावना देख लही है, इस प्रकार सिए गुरुदेव जब तक इस रासी पड़ चल रहे हैं, तुलारासी पर और गुरुदेव आपकी ब्रसवरासी से अभी जो गुरुदेव जो चल रहे थे वो भाग में चल रहे थे अब अश्टम इस्थान पर आ गए हैं इसलिए अब अश्टम इस्थान पर आ जाए गए ब्रसवरासी बारों के लिए अश्टम इस्थान पर गुरु होने से दिट्टी जा रही है यह तो बैव के लिए याने खर्च के लिए भहुत ही अपवे नहीं करा कि सदब्बे कराएंगे मंगर यात्रा होगी धार्मिकारियों में खर्च कराएंगे इस प्रकार से गुरु देव भी आपका अच्छा कारी कर रहे हैं सनी गुरु मंगर का बताया सनी का गुरु का बताया रहु का बताया सुक्र का बताया अब चंद्र देव क्या इस्थिती में क्या करने जाए हैं आपके आठ तारीक को चंद्रमा कहां रहेंगे आपके आठ चारीक को आपके ब्रसब रासी से अभी जो जो चल रहे थे वो चोते चल रहा अब यह तो पा यानि पहले दिन ही आपको आड़तारी को धन्सम्पत्ती से संबनेद कुछ दाव दिखने लगेगा और उसके बाद चतुर्थे कलहागामा और उसके बास नो और दस तारी को कलहकारी बाता बने चतुर्थ चंद्रबा हो जाएंगे तो मित्रों से विरोधा सत्तु बाधा और घ्यारा और बारह तारी को यही चंद्रबा आपकी रासी से जब तीस छोथे हो जाएंगे तो रहेंगे पांच में हो जाएंगे पांच में चंद्रमा बहूत उत्व पल्दायक रहेंगे ग्द्धी ग्यान व्रध्धी के लिए भूद अच्छे हैं पराही लगाई के परिच्छाएं देने बदार है उनके लिए संपता का बातावन बनेगा और तेहा और चवधा तारी को यही चंद्रमा आपके ज्वासों या पंचम हो जाएंगे तो उसके बाद छट में चंद्रमा हो जाएंगे आपकी रासी से तो छट में चंद्रमा व्याधी समा युकता याने चंद्रमा तारी को कुछ व्याधियां आ सकती हैं इस प्रकार से पूरे सब्ता वर आपके ब्रिशवधासी बारों का मैंने बढ़न किया मंगल कामना करता हूं कि आपका विस उप्तम रहे हरी हो हर समस्या का समाधान वो भी कर बैठे बैठे हम करेंगे आपकी हर समस्या का समाधान लव प्रॉब्लम हो या प्रेक का प्रॉब्लम हो ये मनाना चाहते हैं अपने घर पर दिवार को डाइवर्च प्रॉब्लम हो ये पाना चाहते हैं अपना खोया हुआ प्यार बशी करन ब कर अपनी सोचल से इन सब समस्यां को समाधान है हमारे पास आए संपर कीचे जोतिश्य ग्यानी विशार शर्माजी से अब चानकारी ली विए करें हमारा यूडियूब चैनल जोतिश्य ग्यानी और संपत करें हमारा कॉंटेक्ट नंबर है 78289129 ज़न्यवाद